नमस्कार, स्वागत है आपका A1 News की इस खास पेशकश में और आपके साथ मैं हूं दीपक व्यास। Rajasthan में करीब आठ महीने बाद विधानसभा के चुनाव होने हैं। कांग्रेस जहां सरकार रिपीट करने का दावा कर रही है तो बीजेपी पांच साल बाद एक बार फिर से सत्ता में वापसी का। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि आखिर दोनों ही दलों की यह ख्वाहिश आखिर पूरी कैसे होगी, क्योंकि दोनों ही पार्टियों में अपने ही बेगाने हैं बन चुके हैं और विधानसभा में कांग्रेस के विधायक divya maderna और मुख्यमंत्री के सलाहकार निर्दलीय विधायक संयम लोढ़ा नगरीय विकास और संसदीय कार्य मंत्री शांति धारीवाल पर तंज कसते हैं, तो दूसरी तरफ भाजपा से ताल्लुक रखने वाले राज्यसभा सांसद किरोड़ीलाल मीणा अपनी ही पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष पर पेपर लीक प्रकरण में मजबूती से खड़ा न होने का आरोप लगाते हुए सवालों के घेरे में खड़ा करते हैं। ऐसे में आज चर्चा होगी इसी मुद्दे पर। तो क्या बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही पार्टियों में अपने ही बेगाने हो चुके हैं? इसी मुद्दे पर हम चर्चा करेंगे और हमारे साथ में दो खास मेहमान हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। हमारे साथ में सुरेश गर्ग जी हैं जो कि बीजेपी के नेता हैं और इसके अलावा पौरुष भारद्वाज जी जो कि कांग्रेस के नेता हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है सर A1 News में। मैं पौरुष जी आपसे पूछना चाहता हूं कि आपने देखा होगा divya maderna जो कि कांग्रेस के विधायक हैं, उन्होंने सीधे नगरीय विकास मंत्री शांति धारीवाल पर कल, कल जो है विधानसभा के अंदर तंज कसे हैं। इसके अलावा यदि हम बात करें संयम लोढ़ा जो कि निर्दलीय विधायक है सिरोही से, लेकिन कांग्रेस पार्टी में उनका अपना अलग वजूद है और साथ में मुख्यमंत्री के वो सलाहकार भी हैं, उन्होंने भी तंज कस दिए। तो क्या आपको नहीं लगता कि जब चुनावी साल में Rajasthan है, आठ महीने बाद में Rajasthan में विधानसभा के चुनाव होने हैं, आप सरकार रिपीट करने की बात करते हैं और ऐसे में उस स्थिति के अंदर आप ही के नेता अपने वरिष्ठ नेताओं पर तंज कसते हुए नजर आते हैं, तो इसका नुकसान होगा कि नहीं होगा?
देखिए सर, मैं सर्वप्रथम तो आपसे ये बात कहना चाहता हूँ कि हमारे देश के अंदर जो है एक लोकतांत्रिक प्रक्रिया है। हमारे देश की जो मूल प्रणाली जो अपनाई गई है वही लोकतांत्रिक अपनाई है और हमारी पार्टी जो है पूर्णतः लोकतांत्रिक है। और सबसे बड़ी बात यह है कि पार्टी का जो एक आंतरिक जो अनुशासन होता है वो एक अपनी जगह होता है, परंतु जो जनप्रतिनिधि होते हैं उनका पहला उद्देश्य ये होता है कि वो जिस क्षेत्र से चुन करके आए हैं उनकी मांगों को सरकार में उठाएं, सरकार से अपनी मांगें पूरी करवाएं और उसके बाद में उसको जो विकास कार्य को वापस ले जाकर के अपनी जनता को एक सरकार के मार्फत ओबलाइज करें। अब देखिए ये जो divya maderna जी वाला मामला है, पिछले पाँच सालों में उन्होंने अपने जो क्षेत्र के अंदर विकास कार्यों की एक तरीके से बाढ़ ला दी है और सिर्फ उन्हीं के विधानसभा क्षेत्र में नहीं, हमारी Rajasthan की जन कल्याणकारी सरकार ने ऐसा कोई सा विधानसभा क्षेत्र नहीं है जिसको कि हमने विकास के मामले में छोड़ा हो। सिर्फ कांग्रेस ही नहीं बल्कि भाजपा के विधायक जो हैं उनके भी विधानसभा क्षेत्रों में इतने कार्य किए गए हैं। हमारे मुख्यमंत्री जी सार्वजनिक तौर पे भी कहते हैं और पब्लिक मीटिंग में भी कहते हैं, और जो पिछली बार कोरोना के समय में जब उन्होंने सभी विधायकों की कॉन्फ्रेंस, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ली थी, उस समय भी कही थी कि मेरे पास आप लोग आइए, मैं आप लोग मांगते मांगते थक जाएंगे, मैं देते नहीं थकूंगा। आप देखिए जो हमने विधायक कोष का जो एक सांसद का जो सांसद निधि होती है उसके बराबर हमने Rajasthan के अंदर हमने विधायकों को पांच पांच करोड़ रुपए विधायक कोष के दिए हैं, जो कि पूरे हिंदुस्तान में ऐसा कहीं आपको उदाहरण नहीं मिलेगा। और सबसे बड़ी बात ये, जब विधायक कोष बढ़ाने की बात हुई थी, पहले एक करोड़ रुपए विधायक कोष था, जब माननीय वसुंधरा जी की सरकार आई तो उस समय बहुत मामूली सी उसमें बढ़ोतरी की गई।
जी, मैं रोकना चाहूंगा आपको, आज विधायक कोष की बात नहीं कर रहे हैं, विकास की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं आज सिर्फ ये कि क्या अपनी ही पार्टी के वरिष्ठ नेताओं को या दूसरे नेताओं को या समकक्ष नेताओं को कटघरे में खड़ा करने की परंपरा कांग्रेस पार्टी में शुरू हो चुकी है क्या?
जी नहीं सर, ऐसी कोई बात नहीं है। वसुंधरा जो कल जो विधानसभा के अंदर है, जो दिव्या जी को जो कुछ कमियां लगी, उन्होंने अपनी बात, अपने क्षेत्र की बात विधानसभा के पटल पर कही और आज उसके जवाब में माननीय मंत्री जी शांति धारीवाल जी ने जवाब दिया है। कल जो जो उनके द्वारा जो मुद्दा उठाया गया दिव्या जी द्वारा, वो कल दो तरह के मुद्दे थे, जिसमें एक तो सड़क को लेकर के था। तो मैं इस बारे में आपको कहना चाहूंगा कि आज जो नगरीय विकास मंत्री माननीय शांति धारीवाल जी हैं, उन्होंने आज विधानसभा में कहा है कि जेडीए जो, जो जोधपुर विकास प्राधिकरण है, उसके अंदर जो ओसिया विधानसभा क्षेत्र की चौवालीस सड़कों का प्रस्ताव आया हुआ है और उसमें से जो है बारह की प्रशासनिक स्वीकृति और तीन की वित्तीय स्वीकृति जारी की जा चुकी है और बाकी की जो सड़कें हैं वो अपनी प्रक्रिया में हैं। तो आज इस बात का जब हमने जवाब दे दिया मंत्री जी ने, तो ये मुद्दा वहीं पर खत्म हो जाता है।
नहीं, उसके बाहर, उसके बाद में बाहर आके divya maderna जी ने वापस और बातें भी कह दी है।
अब देखिए सर, अब ये तो एक्चुअल में
उन्होंने कहा कि मंजू की बात कल कर रहे थे, अब संजू की बात कर रहे हैं, तो उस पर सवाल खड़े कर दिए उन्होंने वापस।
जी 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 बिल्कुल जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। इस मामले के अंदर भी देखिए, जो मंजू जी जाट वाली जो बात है, इस मामले में माननीय मंत्री जी ने आज विधानसभा में स्पष्टीकरण दिया है कि उन्होंने यह बात कहीं नहीं कही कि वे मंजू जाट जी ने अपने देवर से शादी की या उनके नाते चली गई। उन्होंने सिर्फ इतना सा कहा था कि उसका जो देवर है वो शादीशुदा है, अगर आप शादीशुदा देवर को नौकरी देती है तो उनके खुद के बच्चों का क्या होगा, वो अपने परिवार का पोषण करेगा या उनका करेगा। हालांकि उन्होंने दूसरा वाला जो मामला था उस सुंदरी देवी जी वाला, उन्होंने उसके लिए कहा अब हो सकता है उनके कुछ कहने में कुछ हेरफेर हो गया या उनके कुछ समझने में हो गया, तो एक ये मानवीय त्रुटि है, तो इसको इतना तूल दिया जाना गलत है।
चलिए ठीक है। सुरेश जी, आपने सुना इनकी बातों को, आपने कल का घटनाक्रम भी देखा होगा, तो आपको नहीं लगता कि जो पार्टियां हैं उसके अंदर अपने जो अपने ही नेता हैं वो भीतरघात करने लगे एक दूसरे के ऊपर?
देखिए दीपक जी, कांग्रेस का तो नेतृत्व का ही पता नहीं चलता कि कांग्रेस किसके नेतृत्व में चुनाव लड़ेगी। आज ये नेतृत्व विहीन पार्टी है कांग्रेस, क्योंकि आपने देखा होगा कि divya maderna जी ने किस तरह से विधानसभा के अंदर आरोप लगाए हैं एक मंत्री के ऊपर, और उन्होंने कहा है कि आप जाटों का अपमान कर रहे हैं, आप मीणाओं का अपमान कर रहे हो, गुजरों का अपमान कर रहे हो, कहां से आप जनता के बीच में जाओगे।
आज Rajasthan की जो दुर्दशा इन चार साल, साढ़े चार साल के अंदर हुई है, वो किसी से छिपी हुई नहीं है। आप विकास की बातें कर रहे हो, मुझे ये बता दीजिए कौन से विधानसभा के अंदर विकास हुआ है? केवल भ्रष्टाचार जरूर हुआ है, क्योंकि मुख्यमंत्री जी खुद बोलते हैं कि भाई आज टीचर्स का ट्रांसफर के लिए पैसे लिए जाते हैं। टीचर्स के सम्मेलन में मुख्यमंत्री जी जो टीचर्स है उनसे हाँ करवा रहे हैं कि हाँ साहब हमारा ट्रांसफर बिना पैसे के नहीं होता। तो यहाँ पे केवल भ्रष्टाचार का बोलबाला है। इनके न तो ये आला कमान की बातें मानते हैं।
ठीक है
आज ये देखिए कि आला कमान की को धमकाते हैं, ये सीधे सीधे धमकाते हैं आला कमान को।
सुरेश जी, सुरेश जी, सुरेश जी, ये तो इनकी पार्टी की आंतरिक बातें हो गई। क्या बीजेपी में भी ये स्थिति है क्या? क्योंकि पिछले दिनों हमने देखा था पेपर लीक प्रकरण को लेकर जब राज्यसभा के सांसद डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा ने अपना धरना दिया था, आगरा रोड पर प्रदर्शन कर रहे थे वो, तो उसके बाद में जब वो आए थे मिलने के लिए सरकार के प्रतिनिधियों से, तो उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि मुझे ये बोला गया था सतीश पूनिया जो कि बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष उनकी तरफ से कि युवा मोर्चा हर जिलों में आंदोलन करेगा। उन्होंने कहा कि जितनी मजबूती से बीजेपी को खड़ा होना चाहिए था, प्रदेश अध्यक्ष को खड़ा होना चाहिए था, उतनी मजबूती से बीजेपी खड़ी नहीं हुई।
दीपक जी, भारतीय जनता पार्टी एक केंद्रीय नेतृत्व के के अनुसार काम करती है। आज हमारे पास में एक बहुत बड़ा केंद्रीय नेतृत्व है। आज प्रधानमंत्री मोदी जी है, अमित शाह जी है, जेपी नड्डा जी है, उनके निर्देशन में किरोड़ी लाल जी भी काम कर रहे हैं और हमारे प्रदेश के अध्यक्ष सतीश पूनिया जी भी काम कर रहे हैं।
हम्म
हमने हर जगह आंदोलन, आज देखिए भरतपुर के अंदर कितना बड़ा हमने ये पेपर लीक मामले में जो भ्रष्टाचार अत्याचार जो Rajasthan में हमने आज से पंद्रह अप्रैल तो पांच अप्रैल तक हमने जन आंदोलन छेड़ रखा है। आज भरतपुर के अंदर हमने बहुत बड़ा आंदोलन किया है और हमने किरोड़ी किरोड़ी लाल जी के लिए साथ दिया। किरोड़ी लाल जी को जब इन्होंने गिरफ्तार किया, जब वीरांगनाओं का अपमान किया, तो हमने विधानसभा पर इस पर घेराव घेराव दिया।
बाद में किया ना सर, सर बाद में किया ना,
और अरे सर, हमने हर जगह जन आक्रोश यात्राएं निकाली है, जिले के अंदर जन आक्रोश निकाली है। जब किरोड़ी लाल जी जब आपके आगरा रोड पे बैठे हुए थे, हमारे सेंट्रल के मिनिस्टर भी आए हुए हैं और जो सतीश पूनिया जी वो भी उनसे मिलने गए हैं।
तो उन, उनको जरूरत, सुरेश जी उनको जरूरत कहां पड़ गई बोलने की? सुरेश जी उनको बोलने की जरूरत कहां पड़ गई इस बात की?
तो ये आरोप निराधार है। भारतीय जनता पार्टी एक संगठित परिवार है।
तो किरोड़ी लाल मीणा, मुझे पता है किरोड़ी लाल मीणा गलत थे
किरोड़ी लाल जी की क्या बात है, मैं ये कह रहा हूं कि किरोड़ी लाल जी के समर्थन में हमने आंदोलन किया या नहीं किया।
नहीं?
हम आए थे, विधानसभा का घेराव किया था नहीं किया था, मुझे ये बताइए।
आपने, आप कह रहे हैं आंदोलन किया,
विधानसभा का किरोड़ी लाल जी भी वही इस केंद्रीय नेतृत्व के अधीन काम कर रहे हैं और जो सतीश पूनिया जी है वो भी केंद्रीय नेतृत्व के काम अधीन काम कर रहे हैं और मिलजुल के हम काम कर रहे हैं। आज भरतपुर के अंदर हमने बहुत बड़ा धरना दिया, बहुत बड़ा प्रदर्शन किया वहां पे।
ये तो आप कह रहे हैं मिलजुल कर कर रहे हैं काम, ये तो आप कह रहे हैं किरोड़ी लाल जी ने तो मना कर दिया, उन्होंने कहा कि मजबूती से, उन्होंने कहा था, उन्होंने
क्या क्या मना कर दिया किरोड़ी लाल? किरोड़ी लाल जी ने किरोड़ी लाल जी ने कभी ये नहीं बोला कि भारतीय जनता पार्टी ने मेरा समर्थन नहीं किया या भारतीय जनता पार्टी ने मेरा साथ नहीं दिया है।
उन्होंने कहा कि मजबूती से जिस,
किरोड़ी लाल जी का जो मजबूती है, हमारे जितने भी नेता है वो किरोड़ी लाल जी के साथ है और मिलके आए हैं। लेकिन जो घटनाएं हुई है उसके अंदर कहीं न कहीं कांग्रेस की मिलीभगत थी। तो जो हमारे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता नहीं थे जिसमें पत्थरबाजी हुई है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता संतुलित कार्यकर्ता है, कभी इस तरह की गलत काम नहीं करेंगे। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं, भारतीय जनता पार्टी संतुलित पार्टी है, मजबूत पार्टी है और केंद्रीय नेतृत्व में काम करती है। लेकिन आज कांग्रेस के अस्तित्वहीन पार्टी है और इनके नेता अलग अलग, राजीव राजेंद्र गुढ़ा जी ने तो खुद ने बोला कि हमारी ये हालत है कि हम फॉर्चूनर तक लायक के विधायक जीत के नहीं आएंगे। ये तो राजेंद्र गुढ़ा जी का है। आपने divya maderna जी का देख लिया होगा, भरत सिंह जी ने खान मंत्री के ऊपर सीधा सीधा आरोप लगाया है। खान मंत्री जिस जिले से आते हैं उस उसकी जो आप देखिए घोटाले, खनन घोटाला कितना भयंकर होता है। महेश जोशी के ऊपर आरोप लगाए जा रहे हैं, कल खासराबाद जी खुद आरोप लगा रहे हैं कि साहब मेरे डिपार्टमेंट का जो काम है वो दूसरे डिपार्टमेंट को दे दिया जाता है, मेरी सुनवाई नहीं होती है। तो ये तो Rajasthan में कांग्रेस की बद से बदतर हालत है और जनता दुखी है। आपने देखा होगा कि कौन सी योजना है जो जनता के हित में की है, अगर जो योजना है उसके अंदर घोटाले घोटाले। अभी एक कोई एक दवाई थी, दवाई जो साढ़े पांच सौ रुपए के अंदर मार्केट के अंदर एमआरपी है, उसको बारह सौ उनतीस रुपए में ये परचेज कर रहे हैं। आप बताइए घोटाले, इस तरह के घोटाले आए दिन अधिकारी ट्रैप क्यों हो रहा साहब? अधिकारी क्यों ट्रैप हो रहा है? भ्रष्टाचार है जब तो ट्रैप हो रहा है, फिर अधिकारी को ऊपर कार्रवाई करने की परमिशन क्यों नहीं देती गहलोत जी? पेपर लीक मामले के अंदर बता दीजिए किसको गिरफ्तार किया है।
ठीक है, ठीक है, पौरुष जी से जवाब ले लेते हैं।
आज सरगना बोल रहा है, सरगना खुद बोल रहा है ये चीज के लिए।
देखिए आप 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 देखिए आपके आप ये मुझे मुझे अपने भारतीय जनता पार्टी वाले मित्रों के साथ सदा डिबेट में इस तरह की शिकायत रहती है कि ये लोग भी असल में इनको एक छोटी सी घटना, जो एक छोटा जो कालखंड होता है वो इनको याद रहता है। मैं इनको याद दिलाना चाहूंगा कि जब इनकी पिछली बार भाजपा की सरकार थी उस समय विधानसभा के अंदर क्या स्थिति होती थी। माननीय श्री घनश्याम तिवारी जी की और वसुंधरा राजे जी की लगातार दूरियां बनी रही। ऐसा कोई मौका नहीं था जब घनश्याम तिवारी जी ने उस समय की तत्कालीन वसुंधरा सरकार को किसी मुद्दे पर नहीं घेरा हो। उन्होंने सबसे बड़ी बात आप देखिए, उस समय जब जो घनश्याम तिवारी जी जो थे उन्होंने जयपुर में जब मंदिर टूटा, जब इन लोगों ने मेट्रो के लिए, जबकि मेट्रो के अधिकारियों ने जो पूर्व में जो प्रपोजल भेजा था उसके अंदर उसको और ज्यादा गहराई पर ऐसी जगह उसकी टनल बनाई जा सकती थी कि जहां पे कि है ना, जहां पे मंदिर टूटने की कोई बात नहीं होती, परंतु कमीशन का खेल था कि इन्होंने उसको उसको कंपनी को ज्यादा नीचे नहीं खोदना पड़े, इन्होंने ऊपर से परमिशन दी। इन्होंने जयपुर की आस्था केंद्र रोजगारेश्वर मंदिर को तोड़ा और उसका विरोध माननीय घनश्याम तिवारी जी ने नहीं किया, बल्कि पूरी आरएसएस ने। एक आज ये मेरे हिसाब से मैं समझता हूं कि ये हिंदुस्तान का पहला एक है ना, पहला एक ऐसा एक मामला होगा कि जिसके अंदर सत्ताधारी पार्टी के पीछे जो बैकअप वाले सपोर्ट संगठन होता है वो अपनी सरकार के खिलाफ बंद आयोजित कर रहा है, धरना आयोजित कर रहा है, प्रदर्शन आयोजित कर रहे हैं। और दूसरी बात आप आप दूसरी बात दूसरी बात दूसरी बात दूसरी बात सुनिए आप, आपकी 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 सरकार आपकी आपकी सरकार की स्थिति यह है, मैं आपको कहना चाहूंगा कि वृद्धावस्था और विधवा पेंशन पे घनश्याम तिवारी जी ने सामाजिक न्याय मंत्री अरुण चतुर्वेदी जी को जो घेरा था वो आज तक वो घटनाक्रम कोई भूला नहीं है।
इनसे पूछे वर्तमान में कांग्रेस की क्या हालत हो रही है, वर्तमान में कांग्रेस की क्या हालत हो रही है उसका जवाब दीजिए आप। वर्तमान में आपकी क्या हालत हो रही है?
उस समय आपकी सरकार ने जो जीवित लोग थे उनके जो पेंशन है बंद करके उनमें आठ हजार लोगों, जीवित लोगों को आपने मरा हुआ बताया और ये मुद्दा भाजपा के द्वारा उठाया गया।
पौरुष जी, पौरुष जी, पौरुष जी, एक मिनट, मेरा मैं ये कह रहा हूं कि पिछली सरकार के वक्त में 2013 से 18 के बीच में क्या हुआ बीजेपी में, उसका नुकसान भी बीजेपी ने उठा लिया, सरकार से वो चले गए।
आज की यदि हम परिस्थितियों की बात करें तो आप लोग सरकार रिपीट करने की बात कर रहे हैं, सरकार रिपीट क्या इन परिस्थितियों में हो सकती है?
जी जी बिल्कुल, देखिए निश्चित तौर पे इस बात में किसी को शक शुबा नहीं होना चाहिए। हम लोग बहुत अच्छे बहुमत के साथ दोबारा अपनी सरकार रिपीट करने जा रहे हैं। उसका कारण है उसमें हमने हमने पिछले पांच वर्ष में हमने इतने कार्य किए हैं, इसका सबसे बड़ा उदाहरण भाजपा है।
किसके नेतृत्व में?
भाजपा विपक्ष में रहने के बावजूद आप देखिए कि पांच साल में ये लोग जनहित से जुड़ा हुआ कोई मुद्दा नहीं उठा पाए। इनको ले दे करके मिले दो मामले, वीरांगना वाला इन्होंने मामला उठाया। वीरांगना वाले मामले में मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि इनको खुद इनकी भाजपा की सरकार, आज हमारी कांग्रेस की सरकार तो फिर भी तीन स्टेटों में, इनकी कई जगह सरकारें हैं। मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि क्या आपकी भाजपा सरकार में किसी शहीद की वीरांगना के देवर को या अन्य किसी रिश्तेदार को जो कानूनी तौर पर वारिस नहीं है, क्या आपके द्वारा नौकरी दी गई?
अध्यक्ष साहब, वादा कौन करके आया था?
आपके द्वारा सिर्फ माहौल, आपके द्वारा सिर्फ माहौल, आपके द्वारा सिर्फ माहौल खराब किया जाता है।
आपके मंत्री वादा करके आए थे ना, आपके मंत्री वादा करके आए थे ना, हमने तो वादा नहीं किया था, आप ही ने वादा किया था ना।
आपको कोई जनता, आपको जनहित से जुड़ा हुआ कोई मुद्दा आज तक नहीं मिलता, तो आप उलझुल बातें उठा करके लाते हैं।
वीरांगनाओं से वादा कौन करके आया था?
आपको फालतू की बातें, आपको फालतू की बातें उठानी पड़ती है।
जवाब दीजिए। वीरांगनाओं को वादा किसने करके आए थे?
आपको, आप वीरा, वीरांगना को वादे नहीं किए थे, सरकार सरकार वादों से नहीं चलती, सरकार कॉन्स्टिट्यूशन सरकार कॉन्स्टिट्यूशन से चलती है।
आपके नेता ही तो वादा करके आए थे, या तो वो आपके मंत्री बोलते कि हमने बोला नहीं है। आप अरे तो वादा तो आप तो कहा वीरांगनाओं को वादा किसने किया था?
आप सरकार कॉन्स्टिट्यूशन से चलती है। क्या आपके नेताओं को पता नहीं था कि भारत कि भारत के अंदर किसी भी राज्य के अंदर ऐसा कोई नियम नहीं है?
वीरांगनाओं से वादा किसने किया था?
आप लोग फालतू की बातें करते हैं। मैं आपसे मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि तीन वीरांगनाओं के अलावा जो मुख्यमंत्री जी के यहाँ पे पैंतीस वीरांगना गई और उन्होंने उस बात का विरोध किया कि बीजेपी वाले क्या कर रहे हैं, और आपकी
आपके चार मंत्री जाके आए थे, उन्होंने वादा किया था कि हाँ हम आपके रिश्तेदार को नौकरी देंगे।
चलिए, मेरा आप दोनों से निवेदन है, एक एक करके बोलेंगे तो क्या दर्शक जो है ना वो भी हमारे समझ पाएंगे।
पार्टी को अपने स्टैंड वापस लेना पड़ा। जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
मैं मैं इनसे निवेदन ये करना चाहता हूं कि क्या आप जब आप कह रहे हैं हमारे लिए, तो मैं पूछता हूं कि देश, जो देश की सरकार है, चाहे राज्य सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो, वे क्या देश के नियमों से चलेगी या फिर किसी के व्यक्तिगत आश्वासन से चलेगी?
चलिए पूछ लेंगे, पूछ लेंगे इस मामले में भी सुरेश जी से जवाब ले लेंगे, लेकिन फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का, और ब्रेक के बाद भी हमारी चर्चा लगातार जारी रहेगी। ब्रेक के बाद स्वागत है और जो हमारी खास पेशकश है वो भी लगातार जारी है। चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। पौरुष जी, आपको पता है जो कल पूरा घटनाक्रम हुआ उसके बाद में डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा जो कि राज्यसभा सांसद है, उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा है कि वीरांगना का चरित्र हनन करने में उनकी आवाज उठाने वालों को, आतंकी कहने वालों को मुखरता के साथ, साथ जवाब देने के लिए बेटी divya maderna का धन्यवाद।
जी।
आपको नहीं लगता कि आपकी पार्टी में जिस तरीके से जो ये आंतरिक जो एक दूसरे पर बयानबाजी का जो दौर है वो चल पड़ा, उसका मजा कहीं ना कहीं जो बीजेपी है वो ले रही है?
जी देखिए, मैंने जैसा कि आपसे पहले भी कहा कि हमारी पार्टी एक लोकतांत्रिक पार्टी है और है ना, यदि कोई हमारे जनप्रतिनिधि कोई बात उठाते हैं तो उसमें हम लोग बिल्कुल भी इसमें गलत नहीं मानते। और रही बात जो divya maderna जी के, के बात उठाने की इस, इस संदर्भ में, वीरांगना वाले संदर्भ में, तो उसके मामले में आज माननीय शांति धारीवाल जी ने विधानसभा में इस चीज़ का खंडन कर दिया है कि मैंने, मैंने जो है ये बात उनके लिए नहीं कही गई थी, मंजू जाट जी के लिए मैंने नहीं कही थी, तो वो उस मामला उनके मंत्री जी की तरफ से वहीं खत्म हो गया। रही बात भाजपा के नेता किरोड़ी लाल मीणा जी की तरफ के तरफ से ट्वीट करने की, तो मैं उन्हें धन्यवाद देना चाहूंगा कि वे हमारे नेतृत्व के, हमारे जो हमारे विधायक हैं या हमारे जो भी जो नेता हैं, वो लोग उनको, उनको उनकी प्रशंसा कर रहे हैं और उनके पीछे आकर खड़े हुए हैं। मैं इनसे पूछता हूं कि आपके, आपके जो आपस का जो आंतरिक संकट है, आपका जो नेतृत्व का संकट है, आप इस बारे में बात करेंगे?
जब आपके ये हमारे लिए यह भी खुशी की बात है कि यही किरोड़ी लाल जी सतीश पूनिया जी के लिए कहते हैं कि ये मेरा साथ नहीं देते, ये ढंग से कार्य नहीं करते, और आज किरोड़ी लाल मीणा जी हमारी विधायक की तारीफ कर रहे हैं, तो मैं इनका इस किरोड़ी लाल जी मीणा जी के इस बयान का स्वागत करूंगा।
सुरेश जी, एक बड़ा आरोप है आपकी, आप लोगों के ऊपर भी कि किरोड़ी लाल मीणा अपने प्रदेश अध्यक्ष के लिए तो ये कहते हैं कि वो मजबूती के साथ में आंदोलन करने में खड़े नहीं हुए पेपर लीक वाले मामले में, और दूसरी तरफ वीरांगना वाले मामले में वो divya maderna की तारीफ करते हैं।
देखिए, किरोड़ी लाल जी ने divya maderna जी की तारीफ जब वीरांगनाओं के लिए divya maderna जी ने विधानसभा के अंदर बोला कि आज वीरांगना वीरांगनाओं का जो कांग्रेस ने जो अपमान किया है, क्योंकि आप ही देखिए कि वीरांगनाओं की मांग क्या थी। वीरांगनाओं का कहना यह था कि जब शहीद के घर पे आए थे तब उन्होंने कहा था कि हम आपके परिवार के लोग को नौकरी देंगे। किसी ने, वीरांगनाओं ने तो डिमांड नहीं की थी, उन्होंने खुद ने आश्वासन देके आए थे कि हम अपने आपके परिवार के लोग को नौकरी देंगे। तो इनके मंत्री जी जो आश्वासन देके आए थे, वीरांगना वो उसका डिमांड कर रही थी, उसकी कह रही थी कि जो मंत्री हमको आश्वासन देके गए थे वो हमारी मांगे पूरी कर दीजिए। लेकिन मांगे तो पूरी करना नहीं करना वो तो दूर की बात है, लेकिन उनका अपमान किया गया, रात में उठा लिया गया गया है। आप धरने पे बैठी हुई उसको घसीट के लिए जा लेके जा रहे हो, ये आप शहीद का अपमान ये तो क्या है? आज पुलवामा की इतनी बड़ी घटना हुई है, उसमें वो शहीद हुआ है और उसकी अपनी पत्नी को मतलब इस तरह से अत्याचार की तरफ है, और फिर इसके बाद में हमारे भारतीय जनता पार्टी के नेता अगर उसके लिए आंदोलन करते हैं तो उसको आतंकी बोलते हैं। तो क्या किरोड़ी लाल जी आतंकी हो गए क्या? आप इतनी बड़ी बातें बोल रहे हो कि जो जमीन से जुड़ा हुआ नेता जिसने हमेशा संघर्ष किया उसको आपने आतंकी बोला है, तो ये ये शोभा नहीं देता कांग्रेस को। और इसी दुर्दशा की वजह से कांग्रेस की जो हालत है वो पूरे देश के अंदर आपने देखा होगा, अभी तेरह विधानसभाओं के अंदर चुनाव हुए, मात्र हिमाचल के अलावा बता दीजिए इनकी क्या स्थिति रही है। अभी तीन विधानसभाओं का रिजल्ट आए उसके अंदर तो भैया मैं तो पूरे Rajasthan, हाँ तो आप तो मास्टर हो, आप हाँ हाँ बिल्कुल, हम तो कह रहे हैं कि आप जीतिए, हाँ हम भी, अरे साहब हम तो ये कह रहे हैं कि आप आप उपचुनाव जीतिए।
सर, ये डिबेट, डिबेट Rajasthan के संदर्भ में, Rajasthan के उपचुनाव में आपकी क्या स्थिति रही है वो भी बता दीजिए। आप सिर्फ, आप सिर्फ इतने विधान, आप Rajasthan में इतने उपचुनाव में आप सिर्फ सिर्फ एक, सिर्फ आप एक सीट जीत पाए, आप सिर्फ एक सीट जीत पाए। आप ये डिबेट, ये डिबेट राज्य, राज्य स्तर की लेके गए, Rajasthan की राजनीति आप वहां ले गए तो आपको आप, आप, आपके, आप, आपसे जैसा, जैसा, जैसा कि, जैसा कि व्यास साहब ने कहा आपसे कि आप, आप इस बात का जवाब दीजिए कि आपके, आपके नेता आपके, आपके प्रदेश अध्यक्ष की बुराई कर रहे हैं और हमारी विधायक का धन्यवाद दे रहे हैं।
अजी आप तो हम कह रहे हैं कि आप उपचुनाव जीतिए, हमें कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन मुख्य चुनाव भारतीय जनता पार्टी जीत के आएगी। मुझे ये बताइए कि आप उपचुनाव जीतिए, उपचुनाव मुझे ये बताइए कि उपचुनाव आप जीतिए, हमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो वो सहानुभूति के वोटों पे जीता जाता है, उपचुनाव सहानुभूति वोटों पे जीता जाता है, लेकिन मुख्य चुनाव भारतीय जनता पार्टी जीत के आई है, जो कि अभी आपने देखा होगा तेरह विधानसभाओं में से ग्यारह विधानसभा भारतीय जनता पार्टी जीत के आई है।
सबसे बड़ी बात आपने देखिए, राम Rajasthan की जब बात कर रहे हैं तो Rajasthan के अंदर हमारी ये इससे बड़ी हमारी सरकार की कार्यकुशलता का क्या सबूत है कि आपके सांसद हमारी विधायक की तारीफ कर रहे हैं, हमारी तारीफ कर रहे हैं। और आपने जो बात, आपने दूसरी बात जो आपने कही वीरांगनाओं की बात कही, तो मैं आपसे पुनः, आपसे पुनः इस बात, आपसे पुनः इस बात को कहता हूं कि नियमों, सरकार नियमों से काम करती है, मैं सरकार, सरकार नियमों से काम करती है, सरकार बिना नियमों के काम नहीं करती।
तो भैया आपको मंथन करने की जरूरत है, कांग्रेस को मंथन करने की जरूरत।
यूपी में, यूपी में सेम, यूपी, हाँ बिल्कुल।
कौन सा नियम आश्वासन क्यों दिया था?
आश्वासन क्यों दिया था?
यूपी में यू हाँ मैं मैं प्रधान प्रधानमंत्री जी प्रधानमंत्री जी की कॉन्स्टिट्यूएंसी वाराणसी के अंदर एक रमेश यादव जी शहीद हुए थे, उनके अंतिम संस्कार में यूपी सरकार के मंत्री गए थे, वहां पर उन्होंने उनके भाई राजेश यादव को नौकरी देने की मांग करी।
मुझे ये बताइए, वीरांगनाओं के ऊपर आपके मंत्री जी, चार मंत्री जी जाके आश्वासन देके गए थे, क्यों आश्वासन दिया था? यदि आपकी बस की बात नहीं है तो या तो उन उन मंत्रियों से इस्तीफा लीजिए।
आपके मंत्री वहां जाकर के उनको कह के आए कि हम नौकरी देंगे, परंतु आपके द्वारा उनको आज तक नौकरी नहीं दी गई।
मुझे ये बताइए, उन मंत्रियों से इस्तीफा लीजिए जिन्होंने आश्वासन देके गए। तो हमने तो भैया जो बोलते हैं वो करके बताते हैं।
आप वीरांगनाओं के अपमान की बात करते हैं, आगरा के अंदर, आगरा में आगरा के अंदर आगरा के अंदर कौशल आगरा के अंदर कौशल कुमार कौशल कुमार रावत जी शहीद हुए थे।
आज हिंदुस्तान, आज हिंदुस्तान के अंदर हिंदुस्तान कितना मजबूत है। आज आपके नेता जहां पत्थरबाजी होती थी वहां पे बर्फबाजी से खेल रहे हैं।
आपके मुख्यमंत्री योगी जी ने दोनों मां बेटे मिलने के लिए गए तो उनको थाने में बंद करवा दिया आपने, आपने थाने में बंद करवाया है।
आज बताइए भैया, आज आपके नेता जो पत्थरबाजी चलती थी उसमें आज बर्फबाजी से आपके नेता खेल रहे हैं, इससे ज्यादा और क्या हो
जबकि जबकि आप लोग तो आप लोग तो राजनीति आप लोग राजनीति कर रहे थे, उस राजनीति को सबने देखा
देख
सकता है?
कि कैसे।
सुरेश जी और पौरू जी, आप दोनों से निवेदन है वापस में कि एक एक करके बोलेंगे तो क्या कि जो दर्शक है वो समझ पाएंगे अपनी बातें।
जी मैं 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 निवेदन करना
अच्छा, आप आप कह रहे थे पौरू जी का आंतरिक लोकतंत्र आपकी पार्टी में, उसी वजह से बोल रही divya maderna या सीएम लोढ़ा जो भी है,
जी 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 देखिए, ऐसी बात है कि जनप्रतिनिधि जो होता है उसको अपनी जनता से जुड़ी हुई समस्या उठाने का अधिकार है। उन्होंने, जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा, पूर्व में कहा कि उनको उनकी जो सरकार, जो उनकी चौवालीस सड़कों का जो प्रपोजल था उस विधानसभा क्षेत्र का, बात वहां से शुरू हुई थी। उनको हो सकता है कि उनको कुछ गलतफहमी हुई हो।
उन्होंने तो शायराना अंदाज में काफी तल्ख तेवर दिखाए कल।
जी दिखाए हैं बिल्कुल, तो वो हमारी पार्टी का आंतरिक मामला है। मैं बीजेपी वालों को इस मामले में कहना चाहूंगा कि अपना घर संभालें।
नहीं तो आंतरिक मामला तो ऐसे सार्वजनिक मंच पे बोलना, फिर
जी सर, अब वो देखिए, वो उस मामले में कुछ गलतफहमी हुई थी मंत्री जी के और उनके बीच में, तो उसको आज मंत्री जी ने दूर कर दिया और मुझे आशा है कि divya maderna जी को शायद आज के बाद कोई शिकायत नहीं रहेगी।
उन्होंने तो बाहर आके वापस बता दिया।
अब वो तो अब देखिए सर, अब ये तो बैठ करके चर्चा करेंगे आपस में कि क्या मामला है क्या नहीं है, परंतु मैं इस मामले में कहना चाहूंगा
नहीं, आपको लगता है ये आंतरिक लोकतंत्र, यदि आप इसे बता रहे हैं तो ये आंतरिक लोकतंत्र आपको चुनाव में नुकसान दे सकता है?
जी नहीं, बिल्कुल नहीं, निश्चित तौर पर नहीं। हमारे यहाँ पर आप देखिए, आप देखिए, नहीं फायदा, बिल्कुल फायदा।
अच्छा, इसका इसका फायदा मिलेगा कांग्रेस को?
मैं मैं बीजेपी वाले मित्रों से एक बात कहना चाहता हूं कि अगर आपको divya maderna जी की बातें आपको इतनी अच्छी लग रही है, आप उनकी तारीफ कर रहे हैं, तो क्या बीजेपी अपनी तरफ से प्रस्ताव देगी? जब बीजेपी जब ये तो मान ही चुकी है कि कांग्रेस की नेत्री ने बहुत अच्छी बात कही, तो क्या बीजेपी प्रस्ताव देगी कि आने वाले विधानसभा चुनाव में बीजेपी उनके सामने कोई कैंडिडेट खड़ा नहीं करेगी या फिर बीजेपी उनका समर्थन करेगी? क्या आप दे सकते हैं? नहीं दे सकते, क्योंकि आपको भी ये चीज पता है कि आप सिर्फ एक फायदा, आप एक राजनीतिक फायदा लेना चाह रहे हैं। सरकार के कामकाज के अंदर आपको पांच साल में कोई कमी नजर नहीं आई। आप लोग फालतू के मुद्दे उठाते हैं। जैसा कि मैंने वीरांगना वाले मुद्दे के लिए कहा, मैं इस बात को वापस कहना चाहूंगा कि जैसे हमारे भाजपा के प्रवक्ता जो हमारे बड़े भाई हैं, वो इस बात को बार बार कह रहे हैं कि हमारे सरकार सरकार के मंत्री उस समय आश्वासन देकर गए, तो इस बात को मैं वापस इस, इस कहना चाहूंगा कि उस समय जब शहीद कोई होता है और उस समय उसके गाँव के सब आसपास के लोग इकट्ठे होते हैं, तो उस समय का एक भावुक माहौल होता है। तो उस समय जो लोग उस समय एक, एक मिनट, मैं मैं आप, आपको मौका दूंगा, एक मिनट, आपको मौका दूंगा, आपको मौका दूंगा, सेम मैं आपको मौका दूंगा, प्लीज बीच, प्लीज बीच में मत बोलिए।
माफी मांग लो, माफी मांग लो या इस्तीफा दे दो, इस्तीफा दे दो,
तो आ, आप उस समय मंत्री जी जो उस समय का जो एक सामाजिक माहौल होता है, एक गम गम वाला माहौल होता है, उस समय शहीद के परिजन कुछ मांगे करते हैं, गांव वाले कुछ मांगे करते हैं, तो उस समय जो भी मंत्री हो, चाहे Rajasthan सरकार की बात नहीं है, मैं आपसे आपको एक उदाहरण देना चाहूंगा।
इस्तीफा दे दो ना, क्या दिक्कत है?
उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री जी की कॉन्स्टिट्यूंसी का वाराणसी का उदाहरण है, वहां से एक शहीद हुए श्री रमेश यादव जी, उनके साथ भी सेम चीज हुई, उनका अंतिम संस्कार हुआ, यूपी सरकार के मंत्री वहां पे गए और उन्होंने भी, परिजनों ने वही मांग करी, उनके एक भाई है रमेश यादव जी के, राजेश यादव जी, उन्होंने मांग करी वहां उत्तर प्रदेश सरकार से कि साहब हमारे को उसको भाई को नौकरी दी जाए, इसकी पत्नी नहीं जवाब हुआ बिल्कुल।
ये तो कोई जवाब नहीं हुआ, ये कोई जवाब नहीं हुआ।
क्यों? ये वो वो पुलवामा का मामला है, यह भी पुलवामा का मामला है, तो नियम क्या Rajasthan में लागू हो रहा है कि आपने आपने आपकी राज्य सरकार आपने बीजेपी की सरकार मतलब नहीं मानेगी इस बात को, आपकी बीजेपी की आप, आप अब आपकी बात वापस पिट रही है तो आप लोग इस तरीके से बातें करें, आप सुनना ही नहीं चाहे।
आप जब आप कह रहे हो, अजी साहब मुझे ये बताइए कि आप, आपके मंत्री झूठ बोल के आए ना, मतलब आप चैनल पे आके ये बोल रहे हो कि हमारे मंत्री झूठ बोल के आए हैं, हमारे मंत्री झूठ बोल के आए हैं, ये आपने चैनल पे एक्सेप्ट कर लिया ना।
बिल्कुल झूठ बोल के आए मंत्री, झूठ बोल के आए, आंदोलन हुआ, हाँ बिल्कुल खबर आप नहीं, हमारे मंत्री झूठ बोल कर नहीं आए, हमारे हमारे मंत्री उनको आश्वासन दे के आए कि हम विचार करेंगे, हम हम आश् हाँ बिल्कुल मैं यही तो बात कह रहा हूं, मैं आपसे मैं आपसे मैं आपसे मैं बिल्कुल आपसे यही बात, मैं विचार करने का आश्वासन दिया, हमने मांगे मानने का आश्वासन कहीं नहीं दिया।
आज आप चैनल पे ये एक्सेप्ट कर रहे हो कि हमारे मंत्री झूठ बोल के आए हैं, हम इस्तीफा भी नहीं लेंगे उनसे, तो वही तो वीरांगना मांग रही है कि जो आश्वासन जो दिया है उसके उसी को ही तो मांग रहे हैं ना। वीरांगना वही तो कह रही है कि भाई जो आपने आश्वासन दिया उसी को ही तो वही तो कह रहे हैं ना हम कि भाई तुमने आश्वासन क्यों दिया, या तो वो झूठे हैं या मुख्यमंत्री जी झूठे हैं, दोनों में से एक झूठा है।
मैं भाजपा मित्रों को चैलेंज करता हूं इस बात को कि कोई हमारे मंत्री का कोई वीडियो सामने ला करके रख दे, हमारे मंत्री का वीडियो सामने ला करके रख दें कि हमारे मंत्री ने इस बात का वादा किया हो, आश्वासन दिया है और मांग को मांग पर विचार करने का आश्वासन दिया तो देते हैं आश्वासन विचार।
वो तो मना कर देते मंत्री जी कि हमारे है ही नहीं है इसमें।
अब ऐसे तो आप नहीं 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 बिल्कुल आपके आपके मंत्री वहां पे शहीद राजेश यादव, आपके मंत्री उत्तर प्रदेश के अंदर राजेश यादव के घर वालों को वादा करके आए तो आपने क्या किया उसका जवाब दीजिए।
तो मैं यही कहना चाह रहा हूं कि आप, आपके मंत्री झूठ बोल के क्यों आए, आपके मंत्री झूठ क्यों बोल के आए,
और आप नहीं झूठ
वरुण
वीरांगनाओं का क्यों
नहीं
जी एक बार सुरेश,
अपमान किया जाता है, और फिर इसके बाद में चलो ये कर दिया तो वीरांगनाओं को रात को तीन बजे
बोला, झूठ नहीं बोला, झूठ अगर हमने झूठ बोला तो आपके मंत्रियों ने भी उत्तर प्रदेश में झूठ बोला,
वरुण
क्यों
झूठ वाले
जी एक बार सुरेश जी, अब सुरेश जी साहब आखिरी जवाब ले लेते हैं क्योंकि हम भी आ, हमारे कार्यक्रम के आखिरी दौर में है।
उठाया जाता है।
सुरेश जी,
देखिए, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि जो वीरांगनाओं का जो मामला है इसके अंदर सरासर कांग्रेस की लापरवाही और इस सरकार की लापरवाही रही है।
इसीलिए इसीलिए दिव्या इसलिए divya maderna इनके खिलाफ हो गई थी, मंत्री के खिलाफ।
उन्होंने नहीं, divya maderna जी का तो जो इनका काम था, divya maderna जी ओसिया से विधानसभा से आती है, उनका जो चुम्बाली सड़कों का जो काम था उसको धारीवाल जी ने रोका, उसकी वो अपनी खराज निकाल रही है।
चलिए, इनका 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 एक बार एक
तो ये आपस में लड़ाई झगड़ा है इनका, इनका आपस में लड़ाई झगड़ा
आप लोग अपने आप में
मिनट
साहब, इनका आपस
कंफ्यूज है
एक मिनट सुरेश जी
खुद
कि असल में आपको
सुरेश
ने दिव्या
मुद्दा क्या
जी सुरेश जी
विधानसभा में बोला है
उठाना है, आप खुद
सुरेश जी
कि साहब
कंफ्यूज हैं, आप अपने
मेरा
मेरे मेरे काम को रोका जा
आप में कंफ्यूज हैं। आप लोग
सुरेश जी और वरुण जी एक बार मेरा आखिरी सवाल आपसे सुरेश जी है।
रहा है।
इन्होंने कहा कि हमारे पार्टी में आंतरिक लोकतंत्र है इसलिए आवाज उठाई जा सकती है। आपकी पार्टी में भी आंतरिक लोकतंत्र है कि इसलिए किरोड़ी लाल मीणा बोल देते हैं प्रदेश अध्यक्ष के खिलाफ?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक मजबूत पार्टी है, हमारे पास में एक मजबूत लोकतंत्र है। आज हमारे पास में प्रधानमंत्री मोदी जी हैं, अमित शाह जी हैं, जेपी नड्डा जी हैं, उनके निर्देशन में भारतीय जनता पार्टी पूरे हिंदुस्तान में काम करती है।
तो
Rajasthan की बात करें,
तो आप नीचे
लेकिन इनका ये बता
Rajasthan
केबीसी लोग
दीजिए आला कमान कौन है,
की बात करें, Rajasthan की बात करें,
आपके
इनके ये बता दीजिए आला कमान कौन है, इनका आला कमान कौन है।
आला आला कमान
तो आला
अगर
हमारे पार्टी अध्यक्ष
कमान आपकी पार्टी
आला कमान के नेतृत्व में ये रहते हैं,
मल्लिकार्जुन खड़गे, चुनाव हुआ है सर, चुनाव
का आला कमान है तो
आला कम,
हुआ है।
बीजेपी किसी व्यक्ति की नहीं मानेगी
अरे
आपकी बीजेपी की तरह
क्या?
भाई वो मानता कौन है, खड़गे जी को मानता कौन है?
हमने थोपा नहीं है, थोपा नहीं है हमने।
तो अरे खड़गे जी को मानता कौन है ये तो बता दीजिए।
आपके आपके जेपी नड्डा जी की स्थिति हमने देखी है कि अमित शाह जी ने उनको धक्का
चलिए
क्या आप खड़गे जी को मानते हो क्या?
देके कैमरे साइड में कर दिया। हम देखा बिल्कुल बिल्कुल हमारे चुनाव कराए, हमारे एआईसीसी अध्यक्षों ने चुनाव कराए।
राहुल गांधी खड़गे जी को मानते हो क्या? राहुल गांधी खड़गे जी को मानते हैं क्या, ये बता दीजिए।
आपके यहाँ पे चुनाव हुआ, आपके जेपी नड्डा जी का चुनाव हुआ, जवाब दीजिए, चुनाव हुआ जेपी नड्डा जी का आपके यहाँ
वो तो दिखावा था आपका, वो तो दिखावा था आपका अजय साहब, वो तो दिखावा
चलिए
चुनाव हुआ नहीं हुआ?
था आपका, वो तो दिखावा
देश ने देखा, देश ने
चलिए
है आपका।
देखा कि अमित शाह जी कैसे उनको धक्का देके कैमरे साइड में करते हैं।
वरुण जी और सुरेश जी आप दोनों हमारे साथ जुड़े, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप यहाँ तक आए और आपने इस मुद्दे पर हमारे साथ चर्चा की, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो कुल मिलाकर यहाँ पर सामने यही बात आ रही है कि अपने ही बेगाने हैं, दोनों ही दलों में एक नेता एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं और कहीं ना कहीं इसका नुकसान आने वाले विधानसभा चुनाव में दोनों ही पार्टियों को मिल सकता है। हालांकि दोनों ही पार्टी के जो नेता हैं उनका कहना है कि हमारी पार्टी में आंतरिक लोकतंत्र है। फिलहाल इस खास पेशकश में इतना।